Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बहुत बढ़िया होंगे। इस लॉकडाउन में आप सबने बहुत अच्छे से अपने प्लांट्स का ख्याल रखा होगा। इस बार मैंने जो प्लांट शॉपिंग की है वो अपने गार्डन में कलर ऐड करने वाले प्लांट्स की शॉपिंग की है। आपको दिखाऊंगी इस वीडियो में, पर वीडियो में जाने से पहले आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है तो। जो मैंने सबसे पहला प्लांट खरीदा है ये देखिए, ये है स्वीट पोटैटो वाइन। ये देखिए काफ़ी बड़ा प्लांट है और इसे मैंने हैंगिंग बास्केट में लगाने के लिए लिया है। इसकी जो पत्तियों का purple colour, dark purple colour है जो मरूनिश टाइप का हो जाता है, ये मुझे बहुत अच्छा लगता है और ये आपके गार्डन में कलर भी ऐड करने के लिए बहुत अच्छा प्लांट है। अगर आप चाहते हैं कि आपके हैंगिंग बा-, बास्केट का जो कलेक्शन है उसमें और कलर ऐड हो जाए तो आप इस प्ला-, परमानेंट प्लांट को ज़रूर जगह दीजिएगा। बहुत ही खूबसूरत दिखता है ये प्लांट और बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है। देखिए इसे मैंने हैंगिंग बास्केट में लगा दिया है। बहुत जल्दी ये प्लांट ग्रो होता है बिना मेहनत के। इसके बाद जो मैंने लिया है प्लांट वो है ये Protulaca का प्लांट। इसके मैंने दो कलर लिए। ये देखिए वाइट वाला, वाइट मेरे गार्डन में नहीं था इसलिए मैंने एक वाइट कलर का Protulaca का प्लांट ले लिया है और ये मुझे सिर्फ दस रुपये का मिला है। और जिसके पहले जो मैंने स्वीट, स्वीट पोटैटो वाइन दिखाई थी आपको, वो मुझे ट्वेंटी रुपीज़ की मिली है। और ये देखिए ये येलो कलर का, बहुत छोटे छोटे से इसमें येलो कलर के फ्लावर्स थे वहाँ पर, ये मैंने ले लिया है। ये भी Protulaca की वैरायटी है और इस ये भी मुझे सिर्फ टेन रुपीज़ का ही मिला है। उसके बाद मैंने ये Fittunia का प्लांट लिया है। बहुत ही खूबसूरत इसका जो पत्ती है बहुत ही खूबसूरत दिखती है। ऑर्नामेंटल प्लांट है, परमानेंट प्लांट है। जगह दीजिए अपने गार्डन में, बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है और ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। जब ये प्लांट बड़ा हो जाए तो आप इससे कई सारे प्लांट कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। ये मुझे थर्टी रुपीज़ का मिला है, छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है। अब इसे मैं बड़े गमले में, बहुत ज़्यादा बड़े तो नहीं, पर जो इसका पॉली बैग का साइज़ है उसे थोड़े बड़े गमले में इसे ट्रांसप्लांट कर दूंगी। इसके बाद मैंने लिया है ये Colius. बहुत ही खूबसूरत दिखता है ये Colius. मेरे पास Colius की पहले से दो तीन वैरायटी है, पर ये थोड़ा अलग दिखा मुझे, इसीलिए मैंने इसे लिया है। ये मुझे सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का मिला है। इसका कलर और पत्ती का डिज़ाइन देखिए कितना खूबसूरत है। प्लांट काफ़ी बड़ा है। ये भी ब्लैक कलर के प्लास्टिक बैग में ही लगा हुआ है। ये देखिए कितना खूबसूरत कटिंग, बहुत खूबसूरत है इसकी। ये भी आपके गार्डन में कलर ऐड करने के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है। इसके बाद जो मैंने प्लांट लिया है वो है ये Marenta का प्लांट। ये Marenta की ही वैरायटी है और बहुत खूबसूरत लीव्स हैं इसकी। ये देखिए कितनी खूबसूरत लीव्स हैं इसकी और काफ़ी बड़ी लीव्स हैं इसकी और इसमें पर्पल कलर का फ्लावर भी आता है। ये देखिए ये अभी थोड़ा सा फेंट हो चुका है फ्लावर, पर जब ये खिलता है तो बहुत खूबसूरत दिखता है।
इसकी लीव्स का डिज़ाइन देखिए, बहुत खूबसूरत है ये। ये मुझे फिफ्टी रुपीज़ का मिला है नर्सरी पे। ये भी ब्लैक कलर के पॉली बैग में ही लगा हुआ है। शेड लविंग प्लांट है, इसे बहुत ज़्यादा धूप की नीड नहीं होती है। इसके बाद जो मैंने प्लांट लिया है वो है ये Caladium का प्लांट। देखिए ये हल्का ब्लैक कलर का है प्लांट, मतलब कि बहुत डार्क इसकी लीव्स का कलर है। बैक साइड वही जो स्वीट पोटैटो वाइन के पीछे का कलर है वही इसका भी कलर है। और ये बहुत डार्क मरून टाइप का है और उसकी जो ऊपर की लीव्स हैं ये भी ब्लैक टाइप का ही ग्रीन है, जो डार्क ग्रीन बहुत ज़्यादा होता है उस कलर का है। और ये भी प्लास्टिक के पॉली बैग में लगा है और ये मुझे सिर्फ फोर्टी रुपीज़ का मिला है नर्सरी पे। मेरी इस शॉपिंग में ज़्यादातर प्लांट परमानेंट ही प्लांट हैं, क्योंकि जो गर्मियों के सीजनल प्लांट होते हैं उनका सीज़न अब ख़त्म हो गया है, इसलिए इस समय जो मैं मैं शॉपिंग कर रही हूँ वो ज़्यादातर मैं परमानेंट प्लांट की ही कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching, see you in next video, bye bye.